नमस्कार, सलाम दोस्तों। आज बात करेंगे हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे, और वो इम्पोर्टेंट टॉपिक जुड़ा हुआ हमारे मुस्लिम भाइयों से। मुस्लिम भाई यानी कि जो हमारे देश के अंदर बहुत मात्रा में है, और सबसे बड़ी बात तो उनकी जो बात है हम उनके ऊपर डिस्कस करेंगे, क्योंकि उन्हीं से रिलेटेड ये टॉपिक है। जैसा कि आपने लॉकडाउन में काफ़ी नाम सुना होगा तबलीगी जमात का, तो तबलीगी जो जमात है उसको बैन कर दिया है वर्ल्ड की, जहाँ से मुस्लिम एक तरीके से कह सकते हैं जहाँ से जन्म हुआ इस्लाम का, वहाँ पर ही, यानी कि Saudi Arabia में। तो ये बैन लगाया है Saudi Arabia ने। क्या बात क्या कि वो सिंपल सी आपकी स्क्रीन के सामने है। Saudi Arabia ने कह दिया है कि ये जो तबलीगी जमात है वो गेट है terrorism and danger to the society के लिए। सीधा और सिंपल उन्होंने कह दिया है, Saudi Arabia ने कह दिया है ये आतंकवाद का दरवाज़ा है और इसको बंद किया जाएगा। तो सिंपल सा बात है। हालांकि देखिए तबलीगी जमात से कभी भी लिंक नहीं किया गया है किसी भी टेररिज्म एक्टिविटी को लेकर, लेकिन जहाँ तक आप समझ सकते हैं कि मतलब जो तबलीगी जमात के लोग होते हैं, मैंने काफ़ी देखिए मैं किसी भी रिलीजन के अगेंस्ट में नहीं हूँ, लेकिन देखिए किसी भी रिलीजन को ज़्यादा फोर्सफुली अगर अप्लाई करेंगे ना तो उससे निगेटिव चीज़ ही जाके निकलती है। जो रिलीजन होता है ना वो सेल्फ क्लेम्ड होना चाहिए, मतलब खुद से अपन, देखिए आपकी टीचिंग है वो that's good, लेकिन है ना सबसे अजीब सी बात यह है कि जो तबलीगी जमात के लोग होते हैं उनका रहन सहन भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है। मतलब सर पे टोपी लगाते हैं, ठीक है लगाइए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिसको लगाना है वो लगाए ना। मैं तो देखता हूँ कि कुछ ऐसे लोग होते हैं कि मतलब आपराधिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं और वो भी टोपी लगा के घूम रहे हैं, तो मतलब कम से कम उसका पहले एक एहतराम कहते हैं ना, एहतराम होना चाहिए, उस सही रेस्पेक्ट देने वाले लोग उस पर्टिकुलर टोपी को लगाए, राइट। और फिर दाढ़ी बना के, ठीक है ऐसा रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पूरी जनरेशन को ही आप ऐसे कन्वर्ट कर दो तो इतना तरीके से तो अच्छा नहीं लगता। देखिए हिंदू धर्म में भी बाबा होते हैं, ठीक है, उनकी भी दाढ़ी होती है, लेकिन वो पर्टिकुलर एक अटायर में होता है ना, तो वो पर्टिकुलर जीवन शैली ही उसको जीते हैं। लेकिन अगर एक पूरी होल कम्युनिटी उसी तरीके से जीने लग जाए, मान लीजिए सभी लोग बाबा टाइप से जीने लग जाए, तो फिर क्या होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही एक बड़ा आ, मतलब डिफरेंट टाइप का टॉपिक हो जाता है। और जो मैं देखता हूँ कि जिस तरह की दाढ़ी रखी जाती है और फिर जिस तरह की मूछ रखी है, मूछ रखी नहीं जाती एक्चुअल में, तो मतलब एक अलग ही टाइप का इस्लाम को वो प्रमोट करते हैं तबलीगी जमात वाले। अगर आप तबलीगी जमात की आप पूरी एक आ, पहली बात तो तबलीगी जमात कोई Saudi Arabia का संगठन नहीं है, यानी कि Saudi Arabia ने कभी इसको स्टार्ट नहीं किया था, ये स्टार्ट हुआ था India से ही। तो कह सकते हैं कि ये जो साउथ एशिया की कंट्रीज़ है उन्होंने अपने तरफ से इस संगठन को स्थापित कर लिया और बहुत ही तेज़ी से बढ़ाया। हाँ, यहाँ हालांकि लोग कहते हैं कि तबलीगी जमात में ऑलमोस्ट फोर्टी करोड़ इनके मतलब <laughs> कह सकते हैं कि ये आरएसएस जैसे कि होती है वो वैसे ही अगर तबलीगी जमात, लेकिन तबलीगी जमात में ज़्यादातर जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इन लोगों के लोग शामिल हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो इस वजह से ये तीनों अगर देश कंट्री को मिला दें तो फोर्टी करोड़ और ऑटोमेटिकली लोग बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पर, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ में भी इसको काफ़ी जगह पे बैन किया गया है। सेंट्रल एशिया की कंट्रीज़ में कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान, ये इन इन जगहों पे ऑलरेडी बैन है। इसका रीज़न क्या था? इसका भी रीज़न यही था क्योंकि वहाँ की जो पॉलिसीज़ हैं वो काफ़ी लिबरल है। वहाँ पर बुरखा बैन है, मतलब दाढ़ी वगैरह भी उधर वहाँ पर इतना ज़्यादा प्रचलन नहीं है, तो इस वजह से वहाँ पर ये कल्चर डेवलप नहीं हो पाया, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात तो आप Saudi Arabia में भी अगर जाके देख लें तो Saudi Arabia के लोगों का जो एक अटायर है, कह सकते हैं कि जो पहनते हैं एक साफा टाइप का, वो भी कुछ ही लोग पहनते हैं, हर कोई लोग वहाँ पर पहन के नहीं घूमता। हाँ ठीक है, कुछ लोग पहन के घूमते ही होंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि आप Saudi Arabia जैसे हो जाए। अब इंडिया में जो कल्चर बना दिया है इन्होंने, मतलब एक तरीके से तबलीगी जमात वालों ने कि एक अलग ही टाइप की आप दाढ़ी मूछें रखो, ऐसी मूछें तो <laughs> Saudi Arabia वालों की भी नहीं है। मतलब आपकी शक्ल इतनी ज़्यादा, मतलब मैं देखिए बुरा नहीं मानना, लेकिन इट बिकम डिस्टॉर्टेड, मतलब शक्ल अच्छी नहीं लगती है, सिंपल सी बात है। तो एक अच्छा एक अटायर होना चाहिए, वो चीज़ है। और कह सकते हैं कि आ, मैं तबलीगी जमात वालों लोगों को काफ़ी मैंने देखा है, आते हैं और फिर आपको थोड़ा सा कहते हैं कि आइए हमारे साथ। नहीं खैर अच्छी बातें करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। नमाज़ पढ़ने के लिए बोलते हैं आइए नमाज़ पढ़िए, खाना खिलाते हैं, सब कुछ करते हैं, बहुत एक चीज़ है रिस्पेक्टफुली। लेकिन ये एक बड़ी जो कहते हैं ना जमात, ये इतना बड़ा नहीं हो जाना चाहिए, ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। मतलब जो लोग अगर पर्टिकुलर देखिए धर्मगुरु होते हैं ना, अगर धर्मगुरु कोई बनना चाहता है तो वो इन चीज़ों को एक्सेप्ट करे, rather than to be whole community will be indulge into this part of Tablighi Jamaat ना, तो ये थोड़ा सा मेरे को लगता है कि वो उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं तबलीगी जमात के बारे में। अगर कहा जाए तो अच्छे काम भी करते हैं, काफ़ी कुछ डोनेशन वगैरह का भी सुना है मैंने एक्चुअल में, लेकिन उससे ज़्यादा अगर काम आप एजुकेशन पे ऑटोमेटिकली करें तो ऑटोमेटिकली बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। और तबलीगी जमात के होने ना होने से कोई फ़ायदा नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि।
उससे कुछ ज़्यादा अच्छा तो चीज़ें नहीं होती हैं। आप देखिए, जब भी आप ग्रुप बना के कहीं पर रहेंगे, बनाएंगे उस चीज़ को, तो आप एक तरीके से कह सकते हैं कि आप अपनी ही बात करेंगे, राइट, उस पर्टिकुलर समूह की बात करेंगे। और उसमें भी यहाँ पर देखिए, चलिए समूह की भी बात करते, अगर एजुकेशन और वहाँ पर जॉब्स की बात करते तो बात अलग होती, लेकिन वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इस बात की बात की जाती है कि हाँ हमें कैसे रहना है, कैसे हमें कपड़े पहनना है, कैसे हमें नमाज़ पढ़ना है, बस उतनी ही बात है। न, आप लोग, कुछ लोग बोलते हैं कि भैया ये किसी धर्म के ख़िलाफ़ नहीं, धर्म के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं होती है, मैं जानता हूँ बहुत सारे लोगों को, लेकिन हाँ, लेकिन ये बात <laughs> ज़रूर होती है कि वहाँ पर बस धर्म के अलावा किसी की बात नहीं होती। वो अपने धर्म की बात करते हैं, अपने रिलीजन को बस कैसे फॉलो करना है उसी में मतलब पूरा टाइम स्पेंड कर देते हैं। मतलब कुछ नई चीज़ सीखने का उनके पास टाइम नहीं मिल पाता, सिंपल सी बात है। अगर आप इस चीज़ में इंडल्ज हो जाएंगे तो बस वही उसी का रीज़न है कि फिर वो ओपन अप नहीं हो पाते, और फिर जब ओपन अप नहीं होंगे समाज के सामने तो अल्टीमेटली इन द एंड कोई फ़ायदा नहीं निकलेगा, ठीक है। फिर वो आप एक समाज से कट जाएंगे और अपने अपने लोगों के बारे में, फिर उतने ही लोगों के बारे में, हाँ देखिए हमारा धर्म ऐसा है, हमारा धर्म वैसा है, और फिर, फिर उसके बाद ही ये चीज़ शुरू होती है। फिर दूसरे धर्म की बात आप अंदर नहीं करते, लेकिन जब आप बाहर जाते हैं ना, फिर कहते हैं यार हमें तो बाहर का पता ही नहीं था, तो अब यहाँ पर ऐसा है तो वो गलत लगता है, फिर वो चीज़ वहाँ पर दिक्कत करती है, ठीक है ना। तो इसलिए कहते हैं कि एक कॉमन एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए जो जो चल रहा है वैसे तो, ठीक है, लेकिन तबलीगी जमात का जो काम है, कार्यक्रम है, वो काफ़ी गड़बड़ करता है मेरे हिसाब से। मुझे लगता है कि वो, अ, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। अ, तो वही चीज़ है, और उसी के तहत तबलीगी जमात को सऊदी अरबिया ने एक बहुत बड़ा एक्शन लिया है और उसको आतंकवाद का दरवाज़ा कह के इसको बंद करने का इन्होंने निर्णय लिया है। हालांकि ये भी थोड़ा सा ज़्यादा, अ, कह सकते हैं कि <clears throat> एग्जैजरेट किया गया है, लेकिन फिर भी जो भी उन्होंने कहा है सऊदी अरेबिया, अब देखिए, देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि सऊदी अरेबिया जहाँ से इस्लाम का उत्पन्न हुआ है वो लोग ही इस तरह से नहीं रहते। सऊदी अरेबिया के लोग, वो लोग इतने अच्छे से रह रहे हैं, उनकी दाढ़ियाँ टोपियाँ उस तरीके की नहीं है जितने की यहाँ के लोगों की, मतलब यहाँ के लोगों की नहीं, मतलब यहाँ के जो तबलीगी जमात के लोग। तबलीगी जमात में ऐसा भी नहीं है कि पूरे इंडिया के लोग सब लोग घुसे हुए हैं, या पाकिस्तान या अफगानिस्तान के पूरे ही लोग घुसे हुए हैं। जो भी घुसते हों तो उनको लोग वो मौलाना ही कहते हैं। हालांकि सेल्फ कम्युनिटी के अंदर से लोग उनको मौलाना कहते हैं, सिंपल सा बात है। तो 40 करोड़ जो मैंने बताया ना आपको आंकड़ा, वो उसमें आप कह सकते हैं कि मतलब, अ, चार चार दो दो, मतलब जैसे कि अगर, अ, 25% लोग इस चीज़ में चले जाते हैं और उसके बाद फिर देखिए, सबसे बड़ी बात है कि रिलीजन में जब आप घुस जाते हैं ना, तो फिर उसके बाद आप समझ लीजिए कि आप घुस गए, मतलब फिर बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है उस चीज़ से। और हर चीज़ में होता है, जैसे कि आप अगर किसी नशा करने के लिए घुस गए तो आप नशे में लग जाते हैं, उसी तरह से ये सारी चीज़ें होती हैं, हर चीज़ में एक नशा होता है। तो बस यही है अल्टीमेटली। लेकिन यहाँ पर तबलीगी जमात तो मतलब मैं कह रहा हूँ कि ये किसी इस्लाम का पार्ट भी नहीं है, ठीक है ना। इस तरह से ये इन्होंने एक अलग ही एकदम इस्लाम बना दिया, तो वो एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लमेटिक सबब हो गया इनके लिए। तो वो चीज़ बंद ही होना चाहिए थी। और ऑलरेडी इंडिया में तो अब जिस तरह से ये चला, हालांकि देखिए वो भी गलत बात थी कि जिस तरीके से एक तरीके से कहते हैं गोदी मीडिया है, तो उन्होंने भी देखिए तबलीगी जमात वाले कोई गलत नहीं है, लेकिन जिस तरह से आप ग्रुप बना के रह मतलब एक वो कर रहे हैं ना, ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, वो एक गलत था। और उसके साथ ही फिर आप खुद ही गलत होती जाएंगे, सिंपल सी बात है। अगर आप ग्रुप बना के रहेंगे और ग्रुप बना के बस उसी ग्रुप के लोगों की बात करेंगे तो अल्टीमेटली आपको फिर लोग लोग कैसे पसंद करेंगे, सिंपल सी बात है ना। तो वो चीज़ कम होना है। और ऐसा नहीं है कि इंडिया के अंदर पूरा हंड्रेड परसेंट लोग उसी के अंदर है। अगर कहें तो पच्चीस करोड़ अगर मुस्लिम है तो लगभग उसमें से मतलब दो मैक्स टू मैक्स बता रहा हूँ मैं, एक से डेढ़ करोड़ लोग ऐसे होंगे जो इसमें इंडल्ज होंगे। ज़्यादातर ये पाकिस्तान बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर इंडिया में कमी है हालांकि, लेकिन फिर भी एक दो करोड़ या कह सकते हैं कि पाँच दस पाँच दस परसेंट भी अगर इंडिया के हो जाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। मतलब क्योंकि क्या है कि उसमें वो एजुकेशन को ज़्यादा तरजीह नहीं देते, फिर वो तरजीह देते हैं कि इस्लाम में हमें कैसे चलना है, कैसे पढ़ना है, कैसे रहना है। और सबसे बड़ी बात तो उनकी ये बातें होती हैं, डिग्री लेके क्या कर लोगे, पढ़ लिख के क्या कर लोगे, जॉब करके क्या कर लोगे। ठीक है, देखिए Saudi Arabia के लोग भी ऐसी बातें नहीं करते, तो ये एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लमेटिक है। मतलब जो रिलीजन इनिशियली आया था, जब अगर आप कहेंगे कि Saudi Arabia से इस्लाम चला, तब से ही उन्होंने कहा इकरा। हालांकि कुछ लोग कहते हैं ऐसा कोई उन्होंने नहीं कहा पढ़ो, <laughs> तो वो इसलिए कहते हैं ना, देखिए देखिए जो लिखा था ना उसमें पढ़ो, यानी कि इकरा लिखा है, पहला वर्ड बोलते हैं कुरान के अंदर जो लिखा है वो इकरा लिखा है, यानी कि पढ़ो। तो अब कुछ लोग बोलते हैं नहीं नहीं ये नहीं लिखा, क्यों नहीं क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो उनको खुद पढ़ना नहीं आता, वो खुद जाहिल है, तो इस वजह से यही तो दिक्कत है। तो इस वजह से क्योंकि मैं जिन लोगों से जानता हूँ जिन लोगों को जो तबलीगी जमात की बात करते हैं, वो सिंपल सा मैंने उनका फंडा देखा है। उन्होंने कभी नहीं बोला कि आप डॉक्टर, इंजीनियर और इस तरह की एजुकेशन में बहुत आगे जाओ, कुछ नया करके दिखाओ। अब देखिए आप इंडिया के सीईओ, हालांकि अब आप समझ ही रहे होंगे इंडिया के सीईओ जितने भी वर्ल्ड की टॉप कंपनीज हैं उसमें इंडिया के सीईओ हैं, लेकिन उसमें कोई आ, मतलब मैं फिर यही कह रहा हूँ कि रिलीजन वाइज वैसे तो अपन को कैलकुलेट नहीं करना है, लेकिन फिर भी एटलीस्ट आप एजुकेशन की तरफ जाते हैं तो कुछ तो नया करके दिखाते हैं। मतलब एजुकेशन एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है और वो आपको होना ज़रूरी है, ना कि आप इस चीज़ में इंडल्ज हो जाएं कि बस religion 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 is, देखिए मैं कह रहा हूँ हर वक्त अपने गॉड को, भगवान को, खुदा को याद करना it's very good, very good. हम भी याद करते हैं, कोई कभी नहीं भूलता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है आप एजुकेशन को बैक सीट पे रख दें। एजुकेशन फ्रंट सीट पे रहती है और जो हमारा अंदर से हमारे गॉड के लिए, भगवान के लिए, हमारे अल्लाह के लिए जो प्रार्थनाएं होती हैं वो हमें हमेशा अंदर से करते रहना है। सिंपल सा लॉजिक है। तो वो चीज़ को करने के लिए करना है और वही चीज़ें थी पहले, ठीक है। चौदह, ऐसा तो नहीं है कि चौदह सौ साल पहले से कोई रिलीजन, अगर मतलब इस्लाम नहीं था तो उससे पहले कोई जीवन ही नहीं था, उससे पहले भी जीवन चल रहा था। इस्लाम आया, अच्छी बात है, उसके बाद हमें किस तरह से जीना है वो भी देखिए। ऐसा नहीं था कि उन बताते हैं कि ग्यारह सौ सदी <laughs> ग्यारह सौ ग्यारह सौ में और फिर उसके बाद बहुत सारी रियासतें आई, जैसा कि मुग़ल सल्तनत आई, ये सब बोलते हैं, ठीक है, मुग़ल सल्तनत वगैरह, इन्होंने काफ़ी अच्छे से रूल किया इंडिया को और सब कुछ अच्छा चल रहा था। उस टाइम पे भी एजुकेशन का काफ़ी बोलबाला था, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ बताते हैं वर्ल्ड की सबसे बड़ी, सबसे पहली जो यूनिवर्सिटी बनी थी वो मोरक्को में मुसलमान मतलब मुस्लिम्स ने ही बनाई थी। तो एजुकेशन पे पहले इनका ध्यान था, लेकिन जब से ये थोड़ा सा जब ऑयल मिलना शुरू हुआ, फिर उसके बाद उन्होंने सोचा कि अब क्या करना है, कुछ अपने रिलीजन को बढ़ाना है या जो भी है, मतलब मेरे को नहीं पता। लेकिन साउथ इंडिया के लोग ज़्यादातर, इंडिया पाकिस्तान और इधर के लोग, हालांकि इंडिया के लोग काफ़ी अच्छे हैं उस मामले में, इंडिया की तो काफ़ी अच्छी, मतलब अगर कह सकते हैं कि थर्ड नंबर की पहले आती है टीसीएस, उसके बाद अगर विप्रो या फिर एचसीएल या इन्फोसिस, ये चार कंपनीज ही हैं। अगर four pillar of Indian IT industries के आप बात करेंगे तो विप्रो का नाम उसमें फोर नंबर फोर मतलब दूसरे तीसरे नंबर पे रहती है, तीसरे नंबर पे तो मान ही लूँगा, एचसीएल उसके चौथे नंबर पे। तो आपको साफ साफ पता चलेगा, या चौथे नंबर पे ही मान लो विप्रो, तो विप्रो के मालिक हमारे सभी, मतलब आप सम, समझ सकते हैं। और बहुत सारे लोग हैं, फैज़ल फैज़ल है और बहुत सारे लोग हैं। ऐसा नहीं है कि एजुकेशन की कमी है, हाँ हालांकि, लेकिन जब ये तबलीगी जमात जैसे एक संस्था चालू हो जाएगी तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी, क्योंकि मैं इनकी जो एक तरीके से कह सकते हैं टीचिंग्स हैं उसके बारे में सोच रहा हूँ। ये नहीं है कि हमें <clears throat> तबलीगी जमात जैसे बिल्कुल ही एकदम बेन बैन, देखिए इनको होना चाहिए कि जो लोग रिलीजियस लीडर या रिलीजियस टीचिंग देने वाले हैं वो लोग इस पर्टिकुलर जमात को सपोर्ट मतलब उसमें शामिल हो सकते हैं, लेकिन सभी लोगों को इंडल्ज कर देना that is a problematic situation. और वही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हुई क्योंकि जब आप ग्रुप बना बना के रहेंगे, ग्रुप बना बना के जाएंगे हर जगह पे, तो वो लोगों को लगेगा यार ये तो अपने ग्रुप में रहते हैं, हम भी अपने ग्रुप बना लें। तो उस तरह से आरएसएस एक ग्रुप बनाता है, लेकिन आरएसएस वाले कोई ऐसा किस वो नहीं करते कि भैया उनका अटायर वटायर ऐसा कुछ, अटायर तो क्या है उनका भी है <laughs> लेकिन अब लोग भी उनको उनको भी बुला बुरा बोलते हैं, जो लोग <laughs> जो बोलते ही हैं, तो वो अल्टीमेटली वही बात हो जाती है। ये एजुकेशन के ऊपर ध्यान दीजिए, पढ़ाई वढ़ाई कीजिए, आई एस I S बनिए, हैं कुछ क्या रखा है मतलब। देखिए रिलीजन को अपने सपोर्ट कीजिए, अपने रिलीजन को मानिए, जितना आपको मानना है उतना ही मानिए, और ज़्यादा मानिए, लेकिन उसको दिल से मानिए, उसको शकल चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये मतलब बहुत ही एक अलग ही तरह का वो चीज़ हो जाती है, आपको शकल बदलना पड़ेगी, शकल वैसी बनाना पड़ेगी, मतलब मूछ काट लो और दाढ़ी बढ़ा लो और टोपी लगा लो तो आप मुसलमान होंगे, वरना नहीं होंगे। That is very weird situation for us. और इवन Saudi Arabia के लोगों को मैंने देखा है, वो लोग भी इस तरह से नहीं रहते। तो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमें अपने रिलीजन को सपोर्ट करना चाहिए, सभी को अपने अपने रिलीजन को सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन उसका पॉजिटिव सपोर्ट करना चाहिए। पॉजिटिव सपोर्ट का मतलब है कि आपको एजुकेशन की तरफ लोगों को आगे बढ़ाना चाहिए। सिंपल सी बात है, कंपटीशन कीजिए, competition good and healthy way में कीजिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, मतलब हेल्थी वे में यार एजुकेशन, अगर सभी, मैं कह रहा हूँ कि बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है अभी साउथ एशियन कंट्रीज़ के पास। हालांकि अभी बांग्लादेश में इस मामले में मान रहा हूँ कि वो थोड़ा सा इन सारी चीज़ों से अलग हट रहा है। काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ वगैरह भी मैं मतलब देखता रहता हूँ बाकी कंट्रीज़ के, तो बांग्लादेश थोड़ा सा डिफरेंट साइड पे चल रहा है, मतलब थोड़ा सा पॉजिटिव साइड पे चल रहा है, लेकिन ये जमाती लोग वहाँ पर भी हैं, तो वो उस तरह से फिर उनका रहन सहन में देखा हूँ तो वो अलग ही डिफरेंट लगता है। दाढ़ी एकदम वो बकरे टाइप की दाढ़ी होती है और बहुत ही अजीब से लगते हैं, मतलब बहुत ही क्यों ऐसा करना है। और नहीं, एक बार क्या होता है, मेरे एक जानने वाले थे, वो भी तबलीगी जमात के में शामिल हो गए थे, तो उनकी दाढ़ी और वो देखा मैं, मैंने कहा ये अलग ही बिल्कुल लेवल चेंज कर दिया। अब Saudi Arabia ने ही कह दिया है कि ये गलत प्रथा है, तो कह सकते हैं कि शायद ये इस तरह से कुछ लिबरलिज्म आए Saudi Arabia के कहने से, अब नहीं आता है तो वो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ होगी। मेरे को तो लगता है कि इस सारी चीज़ों को चेंज होना चाहिए, तबलीगी जमात को नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। इंडोनेशिया भी देखिए आप, वो थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है, लेकिन वहाँ पर भी मैंने देखा है तबलीगी जमात के लोग कुछ है।
वही वैसी दाढ़ी टोपी उस तरह की शक्ल बना के क्या हासिल कर लेंगे आप? Nothing you will get. Even मतलब मैं कह रहा हूँ ना, Saudi Arabia के लोग भी उस तरह के नहीं दिखते हैं, वो भी उस तरह की बातें नहीं करते हैं। वो एजुकेशन, हालांकि उन्होंने भी देखो एजुकेशन तो उन्होंने भी नहीं करी, उन्होंने भी उनको तेल मिल गया, तेल का खेल चल रहा है उनका, लेकिन अभी उनका तेल का खेल के बाद उनका तेल अब निकल रहा है, क्योंकि अब उनको लग रहा है तेल ख़त्म हो, तेल ख़त्म होने से पहले ही हमारे जो, मैंने कहा ना एजुकेशन सब कुछ कर देती है। अगर भाई ये लोग, इनको पता होता कि तेल ख़त्म होने वाला है तो at least at least at least उसके ऊपर रिसर्च करते, गाड़ियों का किस तरह से अगर ये तेल ख़त्म होगा तो कौन सी चीज़ ज़्यादा चलेगी। एटलीस्ट Saudi Arabia इस इंडस्ट्री को अपने मतलब अपने देश में ही बना लेता, गाड़ियों के इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को अपनी कंट्री से ही निकालता। हालांकि अभी बता रहे हैं कि Saudi Arabia के पास लिथियम आयन वगैरह बैटरी वगैरह बनाने के लिए जो मतलब कच्चा माल चाहिए होता है वो वहाँ पर शायद है। तो मतलब कह सकते हैं कि वो कहते हैं ना खुदा की करामात होती है, तो उस जगह की शायद हो सकता है खुदा की करामात हो ये, ठीक है, जो भी हो, लेकिन अल्टीमेटली एट द एंड फिर फिर बैटरी के लिए वहाँ के आ, जो अगर लिथियम आयन मिलेगा तो वहाँ पर वहाँ वहाँ से ही मिलेगा। तो फिर इस तरह से Saudi Arabia का तो काम हालांकि चलता रहेगा, लेकिन फिर भी अब ये बात है कि एजुकेशन पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। एलन मस्क आ गए, एलन मस्क ने पूरा मतलब तेल का खेल बिगाड़ दिया। अब अगर इसी तरह से एलन मस्क की जगह कोई अब्दुल हमीद करके आ जाता और वो इस चीज़ को बताता कि भाई हम हम बनाएंगे देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल और इस तरह की चीज़ें करेंगे तो आगे बढ़ेंगे और इस देश को भी आगे बढ़ाएंगे, और कि, किसी भी देश के हो सकता था वो व्यक्ति। मैं ये नहीं कह रहा कि पर्टिकुलर रिलीजन से ही होता है, लेकिन एटलीस्ट मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुस्लिम लोग में कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब अच्छे हैं, लेकिन बस ये है कि एजुकेटेड नहीं है तो फिर उनके ना बहुत इजी चांसेस हो जाते हैं किसी भी गलत चीज़ में शामिल होने में, और वो रीज़न हुआ भी है। तभी रिलीजन के साथ जब जोड़ा जाता है किसी भी गलत एक्टिविटी को, उसका रीज़न आपको पता ही है। और उसमें ज़्यादातर अनपढ़, अब लोग कहते हैं कि यार पढ़े लिखे भी ऐसे करते हैं, अनपढ़ भी ऐसे करते हैं, तो पढ़े लिखे अनपढ़, और जब उनकी भीड़ होती है ना उनके पास अनपढ़ों की, उस वजह से होती है सारी चीज़ दिक्कत, ठीक है ना। अनपढ़ और पढ़े लिखे तो नहीं होता है। मेन चीज़ ये कि आपको समझना पड़ेगा कि education is important more than anything. Simple सी बात है, एजुकेशन पे ध्यान दो, इतने पढ़ाई करो, इतनी पढ़ाई करो। देखिए लोग कहते हैं कि अब पढ़ाई करके क्या होगा, पढ़ाई करके बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ होता है, और वही सब कुछ करता है एक्चुअल में। पढ़ाई से इवन आप क्लर्क बन रहे हो, आप एक छोटे से बैंक में पीओ बन जाएं, that is the life actually, वो होती है लाइफ। अगर आप शेयर मार्केट में पैसा लगा रहे हो, कोई मतलब शेयर ट्रेडर बन रहे हो, बैंक में एमबीए करके कुछ जॉब पा रहे हो, या फिर आईटी इंडस्ट्री में जा रहे हो, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जा रहे हो, हार्डवेयर इंडस्ट्री, कार इंडस्ट्री, किसी भी इंडस्ट्री में जा रहे हो, वहाँ पर जॉब कर रहे हो, that's it, this is a life. उसको जीना पड़ेगा, उसको जीना पड़ेगा, वो लाइफ है। हालांकि अब ये लाइफ को एक्चुअल में जब मैंने कहा ना, तबलीगी जमात वाले कहते हैं ये क्या लाइफ है आपकी, आखिरत में क्या जवाब दोगे। तो वो एक ये फंडा करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा उसमें कुछ गलत, ऐसा कहते हैं कि ये कुछ गलत काम करो, कुछ गलत, बस वो ये कहते हैं कि बस अल्लाह को याद करो, that's it, that is also good. But वो कहते हैं ना कि फिर वो जब आप पैसे से कम रह जाते हैं तो फिर आपके घर में प्रॉब्लम्स आती हैं, और वो प्रॉब्लम्स मैंने देखी हैं मुस्लिम कम्युनिटीज़ के अंदर और साउथ एशियन कंट्रीज़ के अंदर तो बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स हैं। इसी वजह से है कि मैंने काफ़ी सारे लोग देखे हैं जो एजुकेशन को तरजीह ना दे के इस तरह की चीज़ों में चले जाते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि यार देखिए यार अल्लाह को तो हमेशा याद करना है, नमाज आप पांच टाइम की पढ़ो, बिल्कुल आप नमाज भी पढ़ो, लेकिन जो जमात में जाने का, देखो ये जमात थोड़ी है इस्लाम, सबसे बड़ी बात देखिए इस्लाम के जो पांच रूल हैं, सबसे पहले मैं पांच रूल के बारे में आपको स्क्रीन पे लगा देता हूँ तो आप पढ़ लीजिए, क्योंकि मुझे भी इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि रोज़ा नमाज और ये सारी चीज़ें करना है, आपको ज़कात करना है। देखिए सारी अच्छी चीज़ें हैं, अगर पांच पिलर आप देखेंगे ना इस्लाम के तो आप दुनिया के, मतलब मैं बता रहा हूँ बहुत ही अच्छे इंसान बन जाएंगे अगर रियली आप फॉलो करेंगे तो आप दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हो जाएंगे। मतलब सोचिए, प्रेयर करना है five time, five time prayer का मतलब आप समझ रहे हैं, एक्सरसाइज है वो, ultimately it's a physical exercise. Five time active हो रहे हैं डेली, ठीक है। सुबह उठने की आपकी आदत हो रही है नमाज पढ़ने से, ठीक है, इतनी अच्छी एक्टिविटी है ये। पाँच बजे से नमाज शुरू हो जाती है, पाँच से छः, तो इस तरह की एक्टिविटी आप परफॉर्म कर रहे हैं अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं, that is really very good. इसमें दाढ़ी बढ़ाना या किसी ग्रुप में ज्वाइन होना, there is nothing like that. और ऐसा भी नहीं है कि आपको मस्जिद में जाके ही नमाज पढ़ना है, घर में नमाज पढ़िए आप, ठीक है। तो पहली बात तो ये हो गई नमाज पढ़ना।
फिर ज़कात, मतलब गरीब हो है ना, डोनेशन दो या खाना खिला दो किसी को, ठीक है ना, जो खाना नहीं खा सकता है, जो गरीब है, ठीक है। आप, आपका मान लीजिए डोनेशन का मतलब ये भी नहीं है, देखिए डोनेशन में कितनी सारी चीज़ आती हैं, एजुकेशन के लिए डोनेशन दे सकते हो, किसी को भोजन के लिए डोनेशन दे सकते हो। देखिए एक गरीब लोग भी होते हैं और एक होती है एज, जैसे कि मान लीजिए एक व्यक्ति जॉब करता था, वो बीस साल से पचास साल तक जॉब किया, उसके बाद वो बूढ़ा है तो वो जॉब नहीं कर पा रहा है, अब उसके खाने पीने की प्रॉब्लम है, बूढ़े इंसान है, माता मतलब पति पत्नी है बूढ़े, तो उनको आप खाना खिला सकते हैं, उनकी खाने की व्यवस्था कर सकते हैं, मतलब डोनेशन है यार उसमें। और फिर मान लीजिए उनके बच्चे हैं, उनको बच्चों को एजुकेशन के लिए आप आगे बढ़ा सकते हैं, दैट्स इट, सिंपल, ज़कात। फिर उसके बाद अगर आप बात करें हज, पिलग्रिम पे जाके, मतलब मक्का मदीना जाके, वो भी एक अच्छी चीज़ है, आप ट्रैवलिंग करना आपको, ठीक है, और प्रे तो फिर करना है, सिंपल सी बात है, बस इतनी। और बाकी दो चीज़ें शहादा और एक और चीज़ होती है, मतलब वही प्रे करना है आपको और यकीन रखना है, तो वो देखिए बस सिंपल, इस, इसके अलावा और कुछ नहीं है इस्लाम। इस्लाम में ये नहीं है कि भैया ग्रुप बना के दाढ़ी दाढ़ी बढ़ा के मूछ कटा के और टोपी पहन के रहना, that's is not Islam first of all, ठीक है। तो बस इतना ही है, और इतनी सी चीज़ को फॉलो करने के लिए आपको कोई ग्रुप बनाने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी रिलीजन को इतना ग्रुपिज्म में नहीं रहना चाहिए, सबसे बड़ी बात तो, ठीक है। और इस्लाम क्या कहता है आपको पता ही होगा, किसी भी दूसरे रिलीजन के बारे में गलत नहीं कहता, यही कहता है, ठीक है ना। और बर्दाश्त करना, बहुत सारी चीज़ें बर्दाश्त करना, ये सारी टीचिंग्स इसमें सिखाई गई हैं, ठीक है ना। तो बस वही चीज़ें हैं, और वही चीज़ें अगर फॉलो कर लिया जाए तो बस फिर तो वर्ल्ड इज़ बिकम सुपर। और वही चीज़ फॉलो ना करा के मतलब कुछ अलग ही टाइप की चीज़ फॉलो कराई जा रही है, वो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है और उससे ही प्रॉब्लम हो रहा है सारा। तो इसी के साथ मैं वीडियो का अंत करता हूँ, और मैं कहना चाहूँगा अपने मुस्लिम भाई बहनों से कि यार प्लीज़ जो रियल इस्लाम में सिखाया गया है वो फॉलो करें, ना कि उन चीज़ों को फॉलो करें जो तबलीगी जमात। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा यार ये, ये फॉलो मत करो वो फॉलो मत करो, लेकिन tabligi jamaat it's not a way of life यार एक्चुअली। जब, जब आप Saudi Arabia ही कह रहा है, Saudi Arabia जो इस्लाम का जनक देश है, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं वीडियो का अंत करता हूँ, धन्यवाद।